Hello दोस्तों, Physics Wonderland यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज का जो हमारा लेक्चर रहेगा उसमें जैसे लास्ट जो वीडियो था उसमें हमने स्टडी की थी Resolution of vectors, तो उससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम करेंगे और फिर जो वेक्टर एडिशन के लॉ हैं जैसे ट्रायंगल लॉ, उसके बारे में डिस्कशन भी करेंगे आज के लेक्चर में। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो टॉपिक जो चल रहा था वो चल रहा था हमारा vectors, इसके अंदर हम स्टडी कर रहे थे। इसमें क्वेश्चन देखिए क्या हमसे पूछा गया है, क्वेश्चन हमें दे रखा है। हमें कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है, इस प्रकार से रिजोल्यूशन का है, किससे रिलेटेड है, रिजोल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। ये ओरिजिन हो गया, इसका ओरिजिन मान रहे हैं। इस प्रकार से वैल्यू हमें दे रखी है। ये एंगल दिया हुआ है 37 डिग्री और ये इधर एंगल दे रखा है 45 डिग्री। ये वैल्यू दे रखी है 10 न्यूटन, फोर्स की वैल्यू दे रखी है 10 न्यूटन। इधर वैल्यू दे रखी है, उसका मैग्नीट्यूड है 5√2, ये दिया हुआ है। ये ओरिजिन हो गया। इसके साथ में इस एक्सिस के साथ में एंगल बन रहा है कितना, 37 डिग्री, इधर बन रहा है 45 डिग्री, इस प्रकार से दिया हुआ है। पूछा गया है कि ये दोनों जो फोर्स हैं, ये भी फोर्स है न्यूटन, इनका रिजल्टेंट निकालना है, नेट फोर्स कितना है और इसका मैग्नीट्यूड कितना है वो हमें निकालना है। तो पहले तो मैं बता देता हूँ 37 डिग्री की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है। तो देखिए एक ट्रायंगल हम लें और उस ट्रायंगल में यदि ये एंगल हमें 37 डिग्री दिया हुआ हो तो इसके लिए ये एक तो 37 डिग्री का होता है, एक 53 डिग्री का। यदि आपको पता तो बहुत बढ़िया, नहीं पता तो इसको याद रखना है। कंपटीशन एग्जाम में जब पूछते हैं तो ये एंगल 37 और 53 डिग्री का दे दिया जाता है, तो उसमें साइन कोस की वैल्यू हमें पता कैसे करनी हो तो कैसे करते हैं। तो याद रखना जब ये 37 डिग्री हो तो ये जो वैल्यू होती है वो होती है 5 के इक्वल, ये बेस है ये 4 के इक्वल होता है और परपेंडिकुलर कितना होता है 3 के इक्वल होता है। तो यहाँ से हम यदि मैं लिखना चाहूँ कोस 37 डिग्री कितना होगा, तो कोस 37 डिग्री की हम बात करें तो कोस थीटा क्या होता है, इस ट्रायंगल की परपेंडिकुलर ये 90 डिग्री का एंगल बन गया, तो इसमें यदि हम वैल्यू निकालें तो क्या वैल्यू आती है, इसकी वैल्यू आएगी बेस अपॉन हाइपोटेनियस। क्या होगा, बेस अपॉन, तो बेस ऑफ 4 तो कितना होगा 4 अपॉन 5, ये वैल्यू होगी कोस 37 डिग्री की। ऐसे ही साइन 37 डिग्री हम निकालना चाहें तो साइन 37 डिग्री क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो परपेंडिकुलर 3 है अपॉन में 5, ये साइन 37 डिग्री की वैल्यू आ गई, क्योंकि हमें यूज होगा इसके अंदर, इसलिए हमने उसको आपको बता दिया। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि साइन 37 डिग्री की वैल्यू कितनी है हमारे पास, 3/5। ये याद रखना पड़ेगा आपको, ये जो ट्रायंगल बनाया है ये याद होना चाहिए। और कोस 37 डिग्री जो है उसकी वैल्यू कितनी है, 4/5, ये हो गया। यहाँ तक क्लियर। अब हम क्या करते हैं, कंपोनेंट में, किसमें, कंपोनेंट, जिसको रेजोल्यूशन भी हम कह सकते हैं, और कंपोनेंट साइन और कोस दो ही होते हैं। तो सबसे पहले इसका कंपोनेंट हम बना लें, इस दर वाले का, फिर इसका बना लेंगे। तो इसका कंपोनेंट बनाए तो इस प्रकार से इसको हम ड्रॉ कर सकते हैं कि ये ओरिजिन, ये वाला ओरिजिन हो गया। ये आपको दे रखा है, थोड़ा सही नहीं बना, चलो फिर भी बना देता हूँ, एंगल ज़्यादा हो गया, यहाँ थोड़ा इस प्रकार से इसको ड्रॉ करते हैं। तो ये हमें दिया हुआ है कितने न्यूटन, 10 न्यूटन, ये 10 न्यूटन मैग्नीट्यूड हमें, ये एंगल कितना है, 37 डिग्री। तो इधर जिस एक्सिस के साथ में एंगल बनता है उसको क्या लिखते हैं, कोस थीटा, और दूसरी साइड को साइन थीटा। तो इधर क्या लिखा जाएगा, टेन, यदि याद नहीं है तो Resolution of vector आप देख सकते हैं लेक्चर, तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो टेन इंटू क्या जाएगा, कोस 37 डिग्री, इधर क्या जाएगा, टेन साइन 37 डिग्री, ये आ जाएगा। अब इसको सॉल्व करें तो 10 इंटू साइन 37 डिग्री की वैल्यू थ्री अपॉन फाइव, तो ये 5 इससे कैंसिल, तो कितना होगा टू इंटू थ्री सिक्स। और इधर इसको सॉल्व करेंगे तो 10 इंटू इसकी वैल्यू कितनी है फोर अपॉन फाइव, ये हो गया। तो इसको कैंसिल होकर के 2, तो ये आ गया 8। यानी कि ये जो हमारे पास इधर का जो कंपोनेंट था उसकी वैल्यू हमारे पास क्या आई, हमारे पास ये वैल्यू आई, ये ओरिजिन इधर आ गया 6 वाई एक्सिस में, इधर एक्स डैश में लिख दूं, इधर आया 8, ये 8 आ गया, 8 आया इधर, ठीक है, ओरिजिन के इधर है। अब इसको मैं मान लूं कि एफ वन, ये फोर्स कौन सा है, एफ वन, भाई इसके लिए नेट हमें दिया हुआ है, तो इसको आई कैप और जे कैप की फॉर्म में लिखना है। किसकी फॉर्म में, आई कैप और जे कैप की फॉर्म में। ये आपको बताया था लास्ट लेक्चर में भी जब Resolution of vector हम कर रहे थे कि यदि हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ है तो उसका आई कैप जे कैप कैसे हम सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करके हम लिखें यहाँ पर, तो देखिए आई कैप इधर है, जीरो के इधर है, तो माइनस आएगा तो क्या आएगा, minus eight I cap. I cap में क्या लेते हैं, सॉरी एक्स एक्सिस में क्या लेते हैं आई कैप, वाई एक्सिस में क्या लेते हैं जे कैप। तो ये आई, एक्स एक्सिस में तो माइनस एट आई कैप हो गया, वाई एक्सिस में कितना हो गया प्लस सिक्स जे कैप। ये एफ वन यानी कि इसके अकॉर्डिंग आ गया। अब इसके अकॉर्डिंग सोल्व कर ले, तो इसके अकॉर्डिंग सोल्व करेंगे तो क्या आएगा देखिए, इसके अकॉर्डिंग भी बना दें। ये एंगल कितना हो गया 45 डिग्री, ये वैल्यू है फाइव रूट टू न्यूटन। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, इधर आई कैप, इधर जे कैप, ये ओरिजिन। तो इधर कंपोनेंट क्या आ जाएगा, इधर कंपोनेंट आ जाएगा five root two cos forty five degree. तो आएगा फाइव रूट टू और कॉस फिफ्टी डिग्री की वैल्यू, सॉरी 45 डिग्री की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट टू, तो ये इससे कैंसिल, तो ये तो फाइव आ गया। इधर सॉल्व करें तो इधर आएगा five root two sine forty five degree, तो आएगा फाइव, इसको हटा देता हूँ, five root two into sine forty five degree की वैल्यू कितनी है वन अपॉन रूट टू के इक्वल होती है। तो ये इससे क्या हो जाएगा कैंसिल, तो क्या आ गया फाइव, यानी कि इसको भी रीड्रॉ करें तो इस प्रकार से हमें देखने को मिलेगा। ये ओरिजिन, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, इधर फाइव आ गया और इधर भी फाइव आ गया। ये हमें दिया हुआ है फाइव रूट टू, इस प्रकार से गिवन है, एंगल 45 डिग्री, ये आई कैप और ये जे कैप। तो इसको मैं एफ टू कह दूं, एफ टू लिखें तो एफ टू कितना आ जाएगा, वेक्टर एफ टू। तो एक्स एक्सिस में कितना है फाइव, वाई एक्सिस में भी फाइव है, प्लस में चल रहे हैं तो five I cap plus five J cap, ये लिख दिया। यानी कि इस कंपोनेंट के अकॉर्डिंग एफ वन हमारे पास ये आ गया, इसके अकॉर्डिंग ये आ गया, यानी कि एक फोर्स इधर लगा, एक फोर्स इधर, हमने अलग-अलग डायग्राम बना करके इसको रिप्रेजेंट किया। अब हम इसको ऐड कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा देखते हैं, चेक करते हैं ऐड करने के बाद, क्योंकि अब हमें जो वेक्टर है उसकी form I cap J cap की फॉर्म में मिल चुकी है। तो क्या हमें देखने को मिलेगा देखिए, तो यहाँ पर एफ नेट निकालना है, क्या निकालना है, एफ नेट। तो एफ नेट क्या होगा, तो एफ नेट इक्वल्स टू हम लिख सकते हैं F one plus F two, ये तो होगा एफ नेट के इक्वल। तो एफ वन ये है, एफ टू ये है, यूज कर लो तो क्या आएगा, एफ नेट आ जाएगा हमारे पास। एफ वन कितना है, minus R eight I cap plus six J cap, ये तो वेक्टर एफ वन हो गया। फिर एफ टू कितना है, plus five I cap plus five J cap, I cap को आई कैप के साथ ऐड कर दो, जे कैप को जे कैप के साथ में, तो कितना हो गया, ये माइनस का ये प्लस का, तो माइनस थ्री आई कैप बच गया और ये हो गया प्लस इलेवन जे कैप। ये आ गया एफ नेट किसकी टर्म में, आई कैप और जे कैप की टर्म में। अब इसका डायग्राम बनाना आना चाहिए हमें। भाई जब हम पढ़ रहे थे उस वहां बताया यदि हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ हो किसी भी वेक्टर क्वांटिटी दी है उसका मैग्नीट्यूड हमें दिया हुआ है तो हमें उसको आई कैप जे कैप की फॉर्म में लिखना आना चाहिए। तो इसका और इसका हमने अलग-अलग किया, सॉल्व किया, नेट निकाल लिया, नेट ही आ गया। किसकी फॉर्म में? आई कैप जे कैप की। यदि हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ है तो आई कैप जे कैप में आना चाहिए, और यदि आई कैप जे कैप दिया हुआ है तो उसका डायग्राम भी बनाना आना चाहिए। तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा देखिए, तो इसका डायग्राम हम बनाएं तो क्या डायग्राम हमें देखने को मिलेगा? हमें ये देखने को मिलेगा इस प्रकार से, ये एक्स डैश, ये ओरिजिन, ये वाई, ये जे कैप इधर और इधर आई कैप, वो माइनस में आ जाएगा। तो देखिए क्या आई कैप माइनस में है तो यानी कि इधर आएगा, ये कितना हो गया? 3 हो गया। अच्छा ये कितना है? प्लस वाई कैप, वाई डायरेक्शन में है, जे कैप वाई डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, प्लस साइन है तो यानी कि इधर 11 हो गया। मान लो ये एंगल कितना है? थीटा, ये एंगल कितना है? थीटा। इसका अब रिजल्टेंट भी निकालना है, हमें क्या निकालना है भाई? इसका नेट तो ये आ गया, नेट ये आ गया आई कैप और जे कैप की फॉर्म में। हमें अब पूछा गया इसका मैग्नीट्यूड बताओ, क्या बताना है? मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड क्या होगा? एफ नेट का मैग्नीट्यूड क्या ऐसे लिख ले, यही सिंबल है एफ नेट का मैग्नीट्यूड, तो इसको क्या लिख सकते हैं? अंडर रूट एफ वन या एफ नेट जो है, एफ नेट जो हमारे पास आया इसका स्क्वायर, स्क्वायर का अंडर रूट आ जाएगा। एफ नेट की वैल्यू ये है, पुट कर दें तो कितना आ जाएगा? Under root minus three I cap का स्क्वायर प्लस इलेवन जे कैप का स्क्वायर, ये आ जाएगा। तो आई कैप आई कैप तो 1 हो गया, जे कैप जे कैप 1 हो गया। बताया भी था कि दी ऐसे दिया हुआ तो सीधा इनका स्क्वायर कर दो, प्लस माइनस कोई टेंशन नहीं है, प्लस है तो प्लस लिखना, माइनस है तो भी प्लस ही आएगा जब उसका स्क्वायर करेंगे। तो 3 का स्क्वायर कितना हो गया? 9 हो गया, और 11 का हो गया 121, तो टोटल कितना आ गया? 130, ये आ गया, यानी कि मैग्नीट्यूड आ गया। इसका मैग्नीट्यूड कितना है? इसका मैग्नीट्यूड यहाँ लिख देता हूँ, एफ नेट का जो मैग्नीट्यूड आया है वो आया हमारे पास अंडर रूट 130 के इक्वल। अब डायरेक्शन पूछ रहा है कि जो नेट एफ नेट हमारे पास आया उसकी डायरेक्शन किधर होगी, इसके साथ में कितना एंगल बनेगा, इसके साथ में भी पूछ सकता है या इसके साथ में भी। हमने एंगल यहाँ मान रखा है तो एंगल थीटा की वैल्यू हमें निकालनी है। तो थीटा कैसे निकालने, थीटा निकालने का बताया था टेन इनवर्स या टेन थीटा निकाल लो पहले, ये नहीं आ रहा तो टेन थीटा निकाल लो, और टेन थीटा क्या होगा? इलेवन बाई थ्री हो जाएगा, ये तो होगा। तो थीटा इक्वल्स टू कितना आ गया? Tan inverse eleven upon three के इक्वल। ये डायरेक्शन, ये जो एंगल बनेगा वो एंगल ये होगा, ठीक है। तो कहने का मीन्स क्या है कि इस प्रकार का क्वेश्चन दिया हुआ है, अलग-अलग रिजल्ट अलग अलग दे रखे हैं, एंगल अलग दिया हुआ है, तो उसका आई कैप जे कैप की फॉर्म में हमें निकालना चाहिए, नहीं कि इन दोनों का नेट कितना है ये आना चाहिए। तो नेट हमने निकाला, ये आया। फिर पूछा कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है, तो मैग्नीट्यूड निकाल लिया। फिर पूछा कि जो एंगल बन रहा वो कितना है, वो भी हमें आना चाहिए। तो यानी कहने का यदि मैग्नीट्यूड हमें दिया हुआ है तो हमें आई कैप जे कैप की फॉर्म आनी चाहिए। आई कैप जे कैप दिया हुआ है तो हमें डायग्राम आना चाहिए और डायग्राम के बेसिस पर हमें रिजल्टेंट निकालना आना चाहिए। ठीक है, क्लियर। तो अब आगे एक प्रॉब्लम और करते हैं जिससे ये आपको क्लियर अच्छे से हो जाए। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है, प्रैक्टिस चाहिए, प्रैक्टिस कर लोगे तो फिर कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी आप लोगों को। मान लो अब सेकंड क्वेश्चन है वो इस प्रकार से हमें दिया हुआ है, हमें ये एंगल दिया हुआ है 45 डिग्री और ये वैल्यू है टेन रूट टू इधर न्यूटन, और एक फोर्स इधर है 10 न्यूटन, ये दिया हुआ है। ये x, ये x डैश, ये y और ये y डैश, ये दिया हुआ है। अब इन दोनों का नेट कितना है पहले तो ये पूछ रहे हैं आई कैप और जे कैप की फॉर्म में। फिर पूछ रहा है कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है, फिर इसका एंगल कितना है, जो अभी किया वैसे ही करना है। तो सबसे पहले तो इसको सॉल्व करें, इस वाले को सॉल्व करें, तो इस वाले को अलग से इधर बना लेते हैं कि ये एंगल तो हमें दिया हुआ है 45 डिग्री, ये वैल्यू दे रखी है टेन रूट टू के इक्वल, ये y और ये x डैश, ये ओरिजिन हो गया। तो इसका इधर कंपोनेंट क्या आएगा भाई, जिस एक्सिस के साथ में एंगल बनता है उधर कोस थीटा लेते हैं, तो थीटा की वैल्यू 45 है, तो इधर क्या लिख सकते हैं हम, इसको यहाँ लिख दूं मैं, तो इधर क्या आ जाएगा tan root two cos 45 degree, तो आ जाएगा टेन रूट टू और कोस 45 डिग्री कितना है वन अपॉन रूट टू होता है, यही वैल्यू होती है, तो ये इससे कैंसिल हो गया, तो ये टेन आ गया। ऐसे इधर क्या आ जाएगा, इधर आ जाएगा tan root two sine forty five degree, और साइन 45 डिग्री की वैल्यू भी कितनी है वन अपॉन रूट टू, ये इससे कैंसिल, तो इधर भी क्या आ गया टेन आ गया। यानी कि इसको इस प्रकार से बनाया जा सकता है कि ये भी टेन और ये भी टेन, ये y, ये x डैश लिख दूं, ये ओरिजिन लिख दिया, ठीक है यहाँ तक। अब हम आई कैप जे कैप की फॉर्म में लिख सकते हैं, उसको मैंने मान लिया एफ वन, इन दोनों को, तो इधर क्या लिख दें हम, ये माइनस में आएगा क्योंकि जीरो के इधर है, यदि उधर होता तो प्लस आता, ऐसे ये प्लस में आ जाएगा, तो ये क्या आएगा minus ten I cap plus ten J cap, ये आ गया।
ठीक है, अब इसकी वैल्यू किधर है, इसके लिए सोल्व करें तो इसको भी रीड्रॉ करें यहाँ पर इस प्रकार से कि ये हमें ऐसे दिया हुआ है, ये ओरिजिन हो गया, ये वाई डैश हो गया, ये वैल्यू दे रखी है टेन न्यूटन, तो ये तो सीधा ही है, हमें एंगल थोड़ी दिया हुआ है, तो ये कितना होगा, इसको एफ टू लिख दूँ तो एफ टू कितना आ जाएगा, माइनस टेन जे कैप, ये आ जाएगा। ठीक है, अब नेट पूछ रहा है, इसके लिए हमारे पास ये वैल्यू आ गई एफ वन, इसके लिए हमारे पास ये वैल्यू आ गई, तो एफ नेट कितना हो गया, एफ नेट आ जाएगा vector F one plus vector F two के इक्वल। एफ वन की वैल्यू कितनी है हमारे पास, minus ten I cap plus ten J cap, और ये कितना है माइनस टेन जे कैप, ये इससे कैंसिल हो गया तो कितना बच गया माइनस टेन आई कैप। ये किसकी वैल्यू आ गई, एफ नेट की वैल्यू आ गई। किसकी वैल्यू आ गई, एफ नेट की। कौन सी डायरेक्शन में, ओनली एक ही डायरेक्शन में, एक्स एक्सिस में। तो अब इसको हम रीड्रॉ करें तो क्या रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा, रीड्रॉ करें तो क्या है देखिए, तो हमारे पास ये आएगा, रीड्रॉ करेंगे तो इधर तो कोई कंपोनेंट है ही नहीं, इधर ये जीरो हो गया, ये एक्स डैश हो गया, तो इसकी जो वैल्यू है एफ नेट उसकी ये आ जाएगी। एफ नेट मैग्नीट्यूड हम निकालें, इसका मैग्नीट्यूड निकाल लें तो मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा, एफ नेट का मैग्नीट्यूड इस प्रकार से, तो इसका स्क्वायर कर दें तो सीधा माइनस का करेंगे तब भी प्लस है प्लस, तो कितना हो गया हंड्रेड, और हंड्रेड की वैल्यू कितनी आ गई टेन, ये इसका मैग्नीट्यूड आ गया। तो इसकी डायरेक्शन ये है ओनली, कितनी वैल्यू है टेन, कितनी है टेन, तो इसमें कोई वैल्यू नहीं है, तो इधर क्या लिख सकते हैं, जीरो लिख सकते हैं। तो अब एंगल पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, एंगल पूछ लें, तो एंगल के लिए टेन थीटा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन यस, परपेंडिकुलर कितना जीरो अपॉन में टेन, तो कितना आ गया जीरो, टेन थीटा जीरो आ गया, यानी कि थीटा इक्वल्स टू जीरो और जीरो डिग्री है ये, इसी के ऊपर तो चल रहे हैं। तो इस प्रकार से हमें पूछ ले कि अलग-अलग हमें दिया हुआ हो, ठीक है, कि अलग-अलग कंपोनेंट दे रखे हो, एंगल दिया हुआ हो, तो उसके लिए कैसे हम उसको सॉल्व करते हैं। तो ऐसी प्रॉब्लम है, बिल्कुल घबराने की रिक्वायर आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सिंपल सिंपल सी प्रॉब्लम है। एक प्रॉब्लम और कर लेते हैं जिससे आपको अच्छे से क्लियरिटी आ जाए। ठीक है, क्या है प्रॉब्लम देखिए, मान लो अब हमें कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है, ये एंगल है 45 डिग्री, ये वैल्यू है इधर 5 रूट टू न्यूटन। एक एंगल कुछ इस प्रकार से इधर दे रखा है, ये वाला, ये एंगल है 37 डिग्री, ये वैल्यू दे रखी है हमें, जैसे मान चलो 10 न्यूटन ले लेते हैं, कितने न्यूटन, 10। ये ओरिजिन हो गया। अब इन दोनों को हमें आई कैप जे कैप की फॉर्म में लिखना है, फिर नेट फोर्स निकालना है आई कैप जे कैप की फॉर्म में, फिर इसका मैग्नीट्यूड निकालना है, इसको डायग्राम से भी रिप्रेजेंट करना है। तो कैसे हम सॉल्व करें, इसको सॉल्व कर ले पहले, तो सॉल्व करते हैं। देखिए ये ऐसे बन जाएगा, ये एंगल कितना हो गया 37 डिग्री, ये हो गया। तो इधर क्या आ जाएगा, ये दिया हुआ है 10 न्यूटन, ये वैल्यू 10 न्यूटन, तो इधर आ जाएगा 10 कॉस 37 डिग्री, ये आ गया। इधर क्या आ जाएगा 10 साइन 37 डिग्री, ये आ गया। अब कॉस 37 डिग्री की वैल्यू बताई थी, तो इसको लिख सकते हैं 10 इंटू इसकी वैल्यू कितनी बताई थी 4/5, तो कितना हो गया 8 हो गया। ये तो क्या हो गया 8 हो गया। इसकी भी वैल्यू बताई थी, तो इसको सोल्व करें तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसकी आ जाएगी 10 इंटू साइन थर्टी की थी, 37 की थी 3/5, तो ये कितना हो गया 6 हो गया, ये कैंसिल होकर के 6 हो गया। तो यानी कि अब हम ऐसा बना सकते हैं कि इधर तो 8 है और इधर कितनी है 6 है, ये 0 ओरिजिन हो गया, ये एक्स ये वाई। तो इसके लिए फोर्स में मान लूँ एफ वन, कितना मान लूँ एफ वन, तो ये तो 0 ओरिजिन के नीचे है तो ये तो माइनस में आएगा और ये प्लस में, तो क्या लिखा जा सकता है eight I cap minus six J cap, ये एफ वन आ गया। ये क्या आ गया हमारे पास एफ वन। अब इसको सॉल्व कर ले, तो इसको सॉल्व करने का मेथड क्या देखिए इस प्रकार से, ये एंगल कितना है 45 डिग्री है, ये दिया हुआ 5√2, ये वाई हो गया, ये एक्स एक्सिस हो गया। इधर कंपोनेंट क्योंकि इसके साथ में एंगल बनना है तो ये आ जाएगा five root two, five root two cos forty five degree. तो five root two cos forty five degree कितना होता है वन अपॉन रूट टू, ये इससे कैंसिल तो 5 आ गया। ऐसे इधर सॉल्व करेंगे तो फाइव रूट टू कंपोनेंट वही है, जिसके साथ में एंगल बनता है उसको कॉस थीटा लिखा जाता है और जिधर बच जाता है उधर साइन थीटा, दो ही कंपोनेंट हमें यूज में लेने हैं। तो इधर कॉस आ गया तो इधर क्या आ जाएगा साइन आ जाएगा, साइन 45 डिग्री। तो फाइव रूट टू और साइन 45 डिग्री कितना वन अपॉन रूट टू, ये इससे कैंसिल तो ये 5, यानी कि इसको रीड्रॉ करें तो इस प्रकार से हमें देखने को मिलेगा, इधर 5 इधर 5, यही होगा। ये 45 डिग्री और ये दिया हुआ फाइव रूट टू, ये ओरिजिन हो गया, ये एक्स डैश है, ये वाई है, तो यहाँ पर इसको एफ टू में मान लूँ, क्या मान लूँ एफ टू, तो एफ टू कितना आ जाएगा, ये तो माइनस में आएगा और ये प्लस में, तो minus five I cap plus five J cap, यानी कि हमारे पास एफ टू की वैल्यू आ गई, F two vector equals to कितना आ गया, minus five I cap plus five J cap. अब नेट निकालना है, क्या निकालना है, इन दोनों का नेट, नेट निकालना है तो जोड़ दो इनको, क्या करना है, जोड़ना है बस। अब क्या है, अब जोड़ना सिंपल हो गया, अब जोड़ सकते हैं आसानी से इसको सिंपल तरीके से। तो इसको रफ कर दें तो क्या हमें देखने को मिलेगा, एफ नेट कितना होगा, देखिए एफ नेट, तो एफ नेट आ जाएगा F one plus F two. F one की वैल्यू पुट करें eight I cap minus six J cap, ये तो एफ वन हो गया। एफ टू की वैल्यू कितनी है, minus five I cap plus six, sorry plus five J cap, तो minus five I cap plus five J cap. Solve करें, ये माइनस का ये प्लस का, तो थ्री आई कैप बच गया और इसमें कितना बच गया, माइनस जे कैप बच गया, ये आ गया। तो अब इसको क्या बना सकते हैं, इसका मैग्नीट्यूड निकालें तो मैग्नीट्यूड कितना आएगा, मैग्नीट्यूड आ जाएगा इसका ये वाला सीधा है थ्री आई कैप का स्क्वायर प्लस जे कैप का स्क्वायर, तो कितना हो गया नाइन प्लस वन यानी कि अंडू टेन। ये इसका क्या आ गया, मैग्नीट्यूड आ गया। अब इसको हमें डायग्राम से शो करना है, किससे शो करना है, डायग्राम से। तो चलो डायग्राम से भी शो कर देते हैं। तो डायग्राम से शो करेंगे तो क्या हमें देखने को मिलेगा, देखिए तो डायग्राम से शो करें तो ये आएगा हमारे पास इस प्रकार से, सॉरी माइनस में नहीं, इस प्रकार से आएगा, ये एक्स, ये वाई डैश, ये ओरिजिन, तो एक्स एक्सिस में आई कैप कितना थ्री, तो ये हो गया थ्री, और ये कितना है वन, वन आ जाएगा। ये एंगल हमने मान लिया थीटा, ये क्या मान लिया हमने थीटा। अब टेन थीटा निकालना है तो टेन थीटा कितना हो जाएगा वन बाई थ्री, ये आ जाएगा। तो थीटा कितना आ गया tan inverse one upon three के इक्वल आ जाएगा। तो ऐसी प्रॉब्लम हमें पूछी जाती है एग्जाम में। तो ये हमारा आज का लेक्चर था। अगले लेक्चर में हम लॉ ऑफ ट्रायंगल पढ़ेंगे जो वेक्टर एडिशन के लिए यूज किया जाता है, फिर उसी में हम आगे पढ़ेंगे लॉ ऑफ पैरेललोग्राम। ठीक है, तब तक पढ़ते रहिए और यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।